हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? फ्रेंड्स, Sushant singh rajput केस में मैं आज आपको कुछ ऐसी बातें बताने जा रहा हूं जिससे Sushant singh rajput के फैंस बहुत बहुत खुश होंगे और उन्हें ये यकीन हो जाएगा कि Sushant singh rajput को जस्टिस मिलेगा और अवश्य मिलेगा। फ्रेंड्स, एडवोकेट विवेकानंद गुप्ता आप सभी जानते हैं, वो, अ, वही एडवोकेट हैं जिन्होंने यह बोला था कि उनके पास ऐसा एक विटनेस है जिसने 13 जून को रिया चक्रवर्ती और सुशांत को साथ में देखा था और इस बारे में एडवोकेट विवेकानंद गुप्ता अपना बयान भी दर्ज करा चुके हैं CBI के सामने। उनका जो विटनेस था उसने भी अपना स्टेटमेंट दर्ज करा दिया है CBI के सामने। क्योंकि फ्रेंड्स, विवेकानंद गुप्ता जी एक एडवोकेट हैं तो उनके बातों का बहुत ही इम्पोर्टेंस दिया जाना चाहिए और बहुत ही मायने रखता है। तो फ्रेंड्स, हाल ही में वेरी रिसेंटली latest एक इंटरव्यू में उन्होंने बहुत सारी बातें, इंपॉर्टेंट बातें बताई है। बहुत लंबा इंटरव्यू था, मैं उनके इंटरव्यू से आपको जो मेन पॉइंट्स है वो आपको बताऊंगा बहुत ही सिंपल वे में और पॉइंट के फॉर्म में। तो पहला पॉइंट ये है कि उनसे जब पूछा गया इस केस के बारे में तो उन्होंने कहा कि CBI is on the right track और बहुत ही जोर देकर, इंपॉर्टेंस देकर उन्होंने कहा कि CBI is on the right track, यानी कि CBI बिल्कुल सही रास्ते पर है और उन्हें उम्मीद है कि जल्द ही कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स आएंगे, ऐसा कुछ आएगा CBI की तरफ से जिससे Sushant singh rajput के फैंस को बहुत ही खुशी मिलेगी। उन्होंने यह भी कहा कि CBI जल्द ही चार्जशीट फाइल कर सकती है इस केस में और कुछ गिरफ्तारियां भी हो सकती है, ऐसा उन्होंने इंटरव्यू में कहा। सेकेंड पॉइंट, जब उनसे पूछा गया कि क्यों CBI को इस मामले में इतनी देरी लग रही है, क्यों इतना डिले हो रहा है, देरी हो रही है, तो उन्होंने कहा कि एक एग्जाम्पल देके बहुत ही अच्छी तरह से समझाया। उन्होंने कहा कि जब किसी इंसान के बॉडी या इंसान के शरीर में कैंसर होता है तो डॉक्टर क्या कोशिश करता है, डॉक्टर कोशिश करता है कि कैंसर के जड़ तक पहुंचा जाए और कैंसर को जड़ से ख़त्म किया जाए, क्योंकि अगर ऊपर से वह दवाई देते हैं तो 2-3 दिन में लगेगा कि आदमी ठीक हो गया है, लेकिन फिर से कैंसर बढ़ेगा और फिर से वो बीमारी पूरी बॉडी में फैल जाएगी। इसीलिए डॉक्टर को तह तक पहुंच के जड़ से उसे ख़त्म करना पड़ता है। CBI भी बिल्कुल यही काम कर रही है। वो जल्दबाजी में ऊपर से दवाई लगा के मामले को वीक बनाना नहीं चाहती, सुलझाना नहीं चाहती। वह चाहती है कि मामले के जड़ तक पहुंचकर पूरा जो एंटायर जो मामला है पूरी अच्छी तरह से जड़ को ख़त्म किया जाए ताकि दोबारा Sushant singh rajput जैसा केस न हो। आप समझ रहे होंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। CBI तह तक, जड़ तक पहुँचना चाहती है ताकि ये पूरा जो कनेक्शन है सब कुछ बाहर आ जाए और दोबारा इस तरह का केस ना हो। बहुत इंपॉर्टेंट बात विवेकानंद गुप्ता साहब ने बोला है इस मामले में।
सेकेंड थर्ड पॉइंट, जब उनसे पूछा गया कि CBI कोई अपडेट क्यों नहीं दे रही है, तो विवेकानंद गुप्ता साहब ने कहा है कि CBI ढिंढोरा पीट के इन्वेस्टिगेशन नहीं करती, ऐसा कोई उनका ऑब्लिगेशन भी नहीं है, ड्यूटी भी नहीं है कि डेली उन्हें प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्हें अपडेट्स देना है। CBI अपना काम, अपना इन्वेस्टिगेशन अपने ढंग से करती है, चुपचाप करती है और राइट टाइम में जब सही वक्त आएगा तो आपके सामने इसका नतीजा भी आएगा, स्टेटमेंट भी आएगा और CBI आपको जस्टिस भी दिलाएगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात उन्हें उन्होंने बोला कि ऐसा कोई नियम नहीं है, रूल नहीं है कि CBI को स्टेटमेंट देना है हर एक दिन। हाँ, ऐसा ज़रूर है कि जब कोई गलत न्यूज़ फैलाई जाती है CBI के बारे में, तब वो क्लैरिफाई करने के लिए स्टेटमेंट देती है। जैसा कि जब एम्स का रिपोर्ट आया था तो ऐसा मीडिया में फैला था कि CBI ने भी कहा है कि ये सुसाइड केस है और वह मामले को ख़त्म करने वाली है, क्लोज़ करने वाली है। तब CBI की तरफ से एक बयान आया था, नहीं ऐसा कोई बात नहीं है, ये सब फेक न्यूज़ है, CBI हर एक एंगल से मामले को जांच कर रही है जिसमें मर्डर एंगल भी शामिल है। तो आ, ये थर्ड पॉइंट। और फोर्थ पॉइंट उनसे जब पूछा गया कि एम्स के रिपोर्ट में तो ये कहा गया है कि ये सुसाइड है, तो इस बारे में आपका क्या कहना है, तो उन्होंने कहा कि एम्स का रिपोर्ट फाइनल रिपोर्ट नहीं होता है, ये बस एक पार्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन है। ऐसे बहुत सारे सबूत हैं, ठोस सबूत हैं CBI के सामने, ऐसे सर्कमस्टेंशियल एविडेंस हैं जो कि एम्स के रिपोर्ट को सपोर्ट नहीं करते। तो इसीलिए एम्स का रिपोर्ट फाइनल नहीं है, किसी भी नतीजे पर पहुंचने के लिए फाइनल नहीं है। इसके बावजूद CBI चार्जशीट फाइल कर सकती है, गिरफ्तारियां हो सकती है। एम्स का रिपोर्ट, अगर ये मामला जब कोर्ट में जाएगा तब एम्स के रिपोर्ट को लेकर दोनों पार्टी आ, हो सकता है बहस चले, वो अलग बात है, वो जब कोर्ट में जाएगी तब इस एविडेंस को लेकर बहस चलेगी। लेकिन एम्स के रिपोर्ट से यह कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि CBI चार्जशीट फाइल करेगी या कर सकती है कि नहीं, बिल्कुल कर सकती है, इससे एम्स का रिपोर्ट बीच में नहीं आएगा, ये उनका साफ-साफ कहना है। तो फाइनली उनसे जब पूछा गया कि फाइनली आपका कमेंट्स क्या है, तो उन्होंने कहा कि Sushant singh rajput के फैंस को नाउम्मीद होने की कोई गुंजाइश नहीं है, CBI is on the right track और बहुत अच्छी तरह से काम कर रही है। डेली प्रेस कॉन्फ्रेंस कुछ ऐसा नहीं कर रही है, अपडेट्स नहीं दे रही है, लेकिन वह बहुत ही एक्टिवली काम कर रही है और इस वक्त वो कड़ियों को जोड़ रही है। ये बात उन्होंने कही है कि इस वक्त वो कड़ियों को जोड़ रही है और मामले को जड़ से निपटाने की कोशिश कर रही है। तो फ्रेंड्स, यही था इंपॉर्टेंट कुछ अपडेट्स। तो जैसे जैसे इस मामले में इंफॉर्मेशन आते रहेंगे मैं आपको बताता रहूँगा। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि जो भी Sushant singh rajput के बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन आए मैं आपको देता रहूँ, आप तक इन्फॉर्मेशन पहुँचता रहे। मिलता रहूँ अगले वीडियो में, बाय बाय।